Friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. तो Doxofylline 400 hundred M G and Ambroxol Ambroxol hydrochloride 30 M G tablet का आज हम रिव्यू करते हैं। तो एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। डॉक्सीफाइलिन जो है ये ब्रांचो डायलेटर है, यानी जो ब्रांची है जो जो है उसको ये चौड़ा करने का काम करती है, जिससे जो है ये चौड़ा करने का काम करती है, जिससे ऑक्सीजन की सप्लाई प्रॉपर बनी रहे और ये डायलेट करने का काम करती है, यानी उसको चौड़ा कर देती है, नलिकाओं को ये चौड़ा कर देती है। वहीं पे बात करें हम एम्ब्रोक्सोल की, तो ये एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है। ये क्या करता है, बलगम को यानी स्पुटम को इनहेल करता है, बाहर करता है, बाहर निकालता है। तो ये इस तरीके से काम करता है और यही इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। वहीं ब्रांड नेम की बात करते हैं तो Doxomax Xp या Ventidox bro, आप देख रहे हैं बहुत फेमस ब्रांड है Ventidox bro, और Ambrodox और Spirodin Ax, Dololin, Doxolin Ax या Doxfyl Am, तो ये कुछ ब्रांड हैं जो आप मार्केट में आपको मिल जाएंगे। तो ये डॉक्सोफाइलिन जो है ये क्या है, ब्रांचो डायलेटर है, यानी ये ब्रांचो डायलेटर है और ये श्वसन नली या फेफड़े की जो नलिकाएं हैं उनको चौड़ा यानी डायलेट करके चौड़ा कर देता है। जो उन पर कंजक्शन है, जो म्यूकस या कुछ फिल हुआ है वो जब चौड़ा कर देता है तो वो उसके उनकी साइज जब चौड़ी हो जाती है तो आसानी से एयर पास हो जाती है। तो इस, इस, इस तरीके से काम करता है। उसको यूज करते हैं ट्रीटमेंट ऑफ अस्थमा में, अस्थमा के पेशेंट को इसको दिया जाता है। तो अस्थमा के पेशेंट में क्या होता है, सांस फूलती है क्योंकि उसकी जो नलिकाएं हैं उसमें कंजक्शन हो जाता है, इसलिए जो है ऑक्सीजन का सप्लाई जो है नहीं हो पाती है, इस वजह से या इन्फ्लामेशन हो जाता है, तो अस्थमा में इसको यूज करते हैं। और सबसे ज़्यादा इसका यूज है क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, जिसको हम सी ओ पी डी बोलते हैं, या एक यह एक सीवियर स्थिति होती है, इसमें चेस्ट में कंजक्शन हो जाता है, चेस्ट में कंजेशन हो जाता है और श्वसन नली और चेस्ट में सूजन आ जाती है, सूजन आ जाती है यानी इन्फ्लामेशन आ जाती है। तो उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए इसको हम यूज करते हैं, क्योंकि इसमें डॉक्सोफाइलिन जो है वो क्या है, ब्रांचो डायलेटर है, तो उसके लिए हम इसको यूज करते हैं। या फिर गीली खांसी में, गीली खांसी में अगर कफ जम जाता है तो उसको निकाल कर बाहर, यानी ये क्या करता है, म्यूकोलाइटिक है, म्यूकोलाइटिक है ये जो एम्ब्रोक्सोल है ये म्यूकोलाइटिक है, ये क्या करता है, स्पुटम को इनहेल करता है यानी बलगम को बाहर करता है, तो इसलिए इसको भी प्रयोग में लाते हैं खांसी में। छाती में अगर किसी प्रकार की जो खांसी है या कफ जम गया है, कंजक्शन है, तो उसे निकाल कर या बाहर करता है। कोई व्यक्ति अगर, कोई व्यक्ति अगर प्रॉपर वे में सिगरेट या जो भी है सिगरेट हो, अगर लंबे समय से या स्मोकिंग कर रहा हो सिगरेट बीड़ी का, तो उसके चेस्ट में क्या होता है, कंजक्शन हो जाता है, यानी चेस्ट में कंजक्शन हो जाता है और खांसी जुकाम उसको या फिर खांसी जुकाम में भी इसको प्रयोग में लाया जाता है, उसको ठीक करने में या खांसी खांसी जुकाम को ठीक करने में प्रयोग में लाया जाता है। और श्वसन नली या फेफड़ों में किसी भी प्रकार की समस्या हो तो उसमें ये प्रयोग में लाया जाता है, यानी प्रयोग में लाया जाता है। वहीं हम बात करते हैं Side Effect की, तो ये जो है नोजिया यानी मितली आ सकती है, वोमिटिंग उल्टी आ सकती है, स्टमक में पेट में दर्द हो सकता है, या फिर हेडेक यानी सिर दर्द भी हो सकता है, इंसोमनिया यानी और इरिटेशन चिड़चिड़ापन हो सकता है। और ये तो कुछ इसके Side Effect हैं। वहीं Conttaindication की बात करें तो हार्ट, लीवर, किडनी, लंग्स की अगर कोई डिजीज है तो डॉक्टर से इसको कंसल्ट कर लेना चाहिए कि मुझे ये दिक्कत है, क्योंकि ये Conttaindication है। और प्रेगनेंसी, ब्रेस्ट फीडिंग या हाइपर सेंसिटिविटी हो या कोई जो ड्रग की कोई हिस्ट्री हो या लंबे समय से कोई दवा चल रही हो या कोई दवा से कोई दिक्कत हो तो डॉक्टर, या अल्कोहल का कंजप्शन करता हो और जो है पेशेंट अगर शराब पीता हो तो डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। वैसे इसको बिना डॉक्टर के सलाह के नहीं लेना चाहिए। और ये 12 साल के छोटे बच्चों को भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि ये जो है उस Conttaindication है, तो ये डॉक्टर से सलाह कर लेना चाहिए, डॉक्टर के बिना इसको ना लें। वहीं डोजेज की बात करें तो ओडी इसका Dose है, यानी वन टाइम का इसका Dose है, बट पेशेंट के एज और सीवियरिटी पे निर्भर करता है कि डॉक्टर इसको दो टाइम भी देते हैं, यानी जो है बीडी भी दे सकते हैं। ओके thanks. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।